सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम लोग नासमझ herry एक हिरन की कहानी पढ़ने जा रहे हैं। देखिए, एक बहुत विशाल जंगल था। विशाल मीन्स बहुत बड़ा। एक बहुत बड़ा जंगल था। उसमें एक हिरनी अपने बच्चे के साथ रहती थी। उसके बच्चे का नाम था herry. herry बहुत ही शरारती और नटखट था। शरारती मीन्स बदमाश और नटखट भी बदमाश। herry बहुत ही ज़्यादा शरारती और नटखट था। वह हर समय इधर उधर उछलता, कूदता, फिरता रहता था। वह जंगल के किसी भी खतरे की परवाह नहीं करता था। परवाह क्या होता है? चिंता। वह किसी भी खतरे की चिंता नहीं करता था। इस कारण उसकी माँ बहुत चिंता करती थी। एक दिन हिरनी अपने बच्चे को लेकर जंगल के सबसे बुद्धिमान हिरन के पास गई। देखिए, बुद्धिमान क्या होता है? समझदार। एक दिन हिरनी अपने बच्चे को लेकर जंगल के सबसे समझदार हिरन के पास गई और उससे बोली, मेरे बुद्धिमान भाई, कृपया मेरे बेटे को भी अपनी जान बचाने की कुछ तरकीबें सिखा, ताकि यह कभी संकट में फंस जाए तो अपनी जान बचा सके। अब बुद्धिमान का मतलब मैंने आपको बताया क्या होता है? समझदार। अब वो अपने बेटे को लेकर एक बुद्धिमान हिरन के पास गई और उसे क्या कहती है कि इसे भी कुछ तरकीबें सिखा दो ताकि यह कभी संकट में ना फंस जाए। संकट मीन्स क्या होता है? संकट यानी मुसीबत में फंस जाए तो अपनी जान बचा सके। मुझे इसकी बड़ी चिंता लगी रहती है। मुझे मतलब हिरनी को उसकी बड़ी चिंता लगी रहती है। बुद्धिमान हिरन बोला, बहन, यदि आपका बेटा ध्यान से सीखेगा तो मैं इसे इतना अधिक निपुण और ज्ञानी बना दूंगा कि यह कभी भी संकट से नहीं डरेगा। निपुण का अर्थ है कुशल। बुद्धिमान हिरन कहता है कि अगर छोटा हिरन उसकी बातें सीखेगा, उससे ध्यान देगा तो वह उसे और अधिक कुशल और ज्ञानी बना देगा ताकि वह कभी भी किसी संकट से ना डरे। उस दिन के बाद herry उस हिरन के पास शिक्षा पाने के लिए जाने लगा, किंतु वह बहुत शैतान था। उस दिन के बाद herry किसके पास जाने लगा? बुद्धिमान हिरन के पास शिक्षा पाने के लिए जाने लगा। लेकिन जैसा कि आप सबको मैंने बताया कि herry क्या था? बहुत ही ज़्यादा शैतान था। वह शरारत करने से बाज नहीं आता था। उसका मन तो दूसरों के साथ खेलने में ही लगा रहता था। जल्द ही वह अपनी कक्षा से गायब भी रहने लगा और उसने बचाव की कोई भी तरकीब नहीं सीखी। तरकीब क्या होता है? कोई भी तरीका वह विधि नहीं सीखी। एक।